जी हाँ, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपकी इस चैनल JK EXAMS में। आज जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं, देखो आपको मैंने पिछले वीडियो में थोड़ा सा रोड मैप बना दिया था कि हिस्ट्री कंप्लीट है, फिलहाल हमें कल्चर उठाना है। कल्चर पूरी तरीके से आज के वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं विदाउट वेस्टिंग your time, सीधे सीधे, क्योंकि आज का लेक्चर जो है वो थोड़ा लंबा रहेगा। कल्चर क्या होता है, कल्चर अब पूरी तरीके से डिस्कस करने जा रहे हैं। देखो कल्चर क्या होता है, ये एक आ, मतलब culture is the characteristic and knowledge of a particular group of people, ठीक है। अब अगर इसमें देखेंगे, देखो अब कैरेक्टरिस्टिक्स ये बातें सारी छोड़ो, कहीं पर भी आपको डेफिनेशन लिखने को नहीं मिलेगी, आपको नहीं पूछा जाएगा। आपको क्या है कि कल्चर में हमें कुछ चीज़ें पढ़नी पड़ती है और इन्हीं में से आपका क्वेश्चन आ जाएगा। बेसिकली मोटे मोटे में से अगर आप बात करोगे तो हमें अपने रीजन की, जम्मू एंड कश्मीर स्टेट की लैंग्वेजेस को डिस्कस करना है, इसके अलावा रिलीजन्स को डिस्कस करना है, क्यूजीन जो यहाँ का टेस्ट होता है, मतलब पूरी तरीके से जो यहाँ के फूड पैटर्न्स होते हैं उनको पढ़ना है, सोशल हैबिट्स पढ़ना है, म्यूजिक पढ़ना है और आर्ट पढ़ना है। ये सारी चीज़ें जब हम पढ़ेंगे तो पूरी तरीके से आपका कोई भी क्वेश्चन कल्चर में से नहीं छूटने वाला है। ये पूरी तरीके से आप किसी भी एग्जाम को उठाओगे ना तो इसमें से दो से तीन क्वेश्चन आते ही आते हैं बेटा। लैंग्वेज से भी क्वेश्चन आते हैं, जो आज का हमारा टॉपिक है, इसमें से आप ध्यान दीजिएगा। पूरी तरीके से आज के वीडियो में लैंग्वेजेस का पोर्शन खत्म कर लेंगे। ओथ उठाते हैं कि पूरा वीडियो एंड तक देखेंगे और लैंग्वेजेस खत्म करके जाएंगे, लैंग्वेजेस सीखते जाएंगे। पूरी तरीके से आपको आज के बाद लैंग्वेजेस में से एक क्वेश्चन भी नहीं छूटना चाहिए। मेरे साथ आप रिपीट करते जाइए, एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा लैंग्वेजेस से। अब अगर यहाँ पर सबसे पहले लैंग्वेज क्या होती है, लैंग्वेज एक मीडियम ऑफ कम्युनिकेशन होती है जिसे हम वर्ड्स को, मतलब अपने इमोशंस को वर्ड्स में की सूरत देते हैं और एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट कर सकते हैं। That is all. Language के बारे में नहीं पूछा जाएगा। अब यहाँ पर क्वेश्चन कहाँ से बन सकता है, सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि लैंग्वेज फैमिली किस तरीके से होती है। लैंग्वेज फैमिली क्या होती है, a language family is a group of languages, ठीक है। सीधी तरीके से लैंग्वेजेस को अगर हम किसी ग्रुप में रखेंगे तो ये किस तरीके से हम ग्रुप में रखेंगे, इनको हमें देखना है कि कौन कौन सी लैंग्वेज। देखो अब जब सब सब पहले अर्ली मैन को आप देख लीजिए, अर्ली मैन को आपने कंसिडर किया, अर्ली मैन कुछ ग्रुप्स में रहते थे, कुछ सेक्टर्स में रहते थे, तो ये आपस में एक ही लैंग्वेज में बात कर रहे होंगे ना। अब जब फिर नेशनल नेशंस आ गए, बाउंड्रीज आ गई, कंट्रीज बन गई, रीजन्स बन गए, डिफरेंट रीजन्स बन गए, तो लोगों की इंटरेक्शन चेंज होते होते डिफरेंट लैंग्वेजेस बन गए। अब लैंग्वेजेस फैमिली में हम किस तरीके से, मान लो कॉमन एंसेस्टर लैंग्वेज को मानते हुए, मान लो अगर संस्कृत को कहा जाता है मदर ऑफ इंडियन लैंग्वेजेस के, तो अब संस्कृत से जितनी भी लैंग्वेजेस निकलती है वो इस संस्कृत फैमिली में कंसिडर की जाएंगी। तो आपको कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि हम लैंग्वेजेस में क्या देखते हैं, फैमिली ऑफ लैंग्वेजेस में क्या देखते हैं, उन सारी लैंग्वेजेस को ग्रुप करते हैं जो कॉमन लैंग्वेज जिनकी एंसेस्ट्रल लैंग्वेज कॉमन होगी, तो उनको हम मतलब पूरी तरीके से पेरेंटल लैंग्वेज भी कह सकते हैं। पेरेंटल लैंग्वेज अगर उनकी कॉमन होगी ना तो उस ग्रुप ऑफ लैंग्वेजेस को हम क्या कहते हैं, लैंग्वेज फैमिली। अब अगर यहाँ पर पूरी तरीके से इंपॉर्टेंट चीज़ें कुछ बताने जा रहा हूँ, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, मेरे साथ बने रहिएगा। देखो जो इंडिया के स्कूल्स है, जो यहाँ पर इंडिया के आ, मतलब स्कूल्स हैं, इनमें लगभग लगभग 58 लैंग्वेजेस पढ़ाई जाती है। टोटल लैंग्वेजेस की बात अगर करेंगे तो टोटल इंडिया में 58 लैंग्वेजेस स्कूल्स में पढ़ाई जाती है। अब अगर यहाँ पर नेशनल न्यूज़पेपर्स की बात करेंगे तो वो कम से कम कम से कम 87 लैंग्वेजेस में रोज़ छपते हैं। जो डेली न्यूज़पेपर्स होते हैं ना, नेशनल न्यूज़पेपर्स, वो 87 लैंग्वेजेस में छपते हैं। अब अगर रेडियो, जो ऑल इंडिया रेडियो है, अगर रेडियो की बात करेंगे तो वो ब्रॉडकास्ट जो करता है वो 71 लैंग्वेजेस में अपने प्रोग्राम्स ब्रॉडकास्ट करते हैं। अब अगर फिल्म्स की बात करेंगे तो फिल्म्स जो हमारी फिल्म इंडस्ट्री है, फिल्म इंडस्ट्री जितनी भी है वो कम से कम 15 लैंग्वेजेस में फिल्म्स को प्रोड्यूस करते हैं। ये इंडिया की बात है, ये कुछ स्पेशल डेटा होता है जो जिसके बारे में आप कभी भी अगर किसी डिस्कशन में, डिबेट में बैठ गए हैं, अपनी सेल्फ इन्फॉर्मेशन के लिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट रहता है यहाँ पर। तो फिर से मैं मेरे साथ रिपीट कीजिए कि इंडिया में 58 लैंग्वेजेस पढ़ाई जाती है, 87 न्यूज़पेपर्स है, 71 लैंग्वेजेस में रेडियो टेलीकास्ट किया जाता है और 15 लैंग्वेजेस में न्यूज़पेपर्स पब्लिश किए जाते हैं। यहाँ तक क्लियर? आई होप कि यहाँ तक आपको सारा चीज़ समझ में आ गया होगा। यहाँ पर अगर इंडिया की बात करेंगे तो इंडिया में जो लैंग्वेजेस की जो फैमिली ऑफ लैंग्वेजेस है ना, तो यहाँ पर चार फैमिलीज में हम पूरी सारी लैंग्वेजेस को जितनी भी हमने यहाँ पर देखी ना, बहुत सारी लैंग्वेजेस है ना इंडिया में, आपने देखा होगा। तो मेरे साथ बताइए कि इंडिया की सारी लैंग्वेजेस को हमने चार ग्रुप्स में डिवाइड किया है। एक को बोलते हैं इंडो यूरोपियन, जिसको हम इंडो आर्यन का उसका सब कैटेगरी है, तो आप इंडो यूरोपियन के नाम से जान लीजिए। आप पहली जो कैटेगरी है वो है इंडो यूरोपियन, जो दूसरी जो कैटेगरी है वो है ड्रेविडियन, तीसरी जो कैटेगरी है वो है मॉन कैमर। मॉन कैमर जो है ये भी एक आ, मतलब लैंग्वेज फैमिली है, इंडिया में पाई जाती है, इंडिया में बोली जाती है। इसके अलावा सीनो तिब्बतियन भी है। तो ये चार फैमिलीज़ आप याद रखना कि इंडिया में चार टाइप ऑफ फैमिलीज़ होती है लैंग्वेजेस की, चार फैमिलीज़ हैं लैंग्वेजेस की। अब अगर यहाँ पर लैंग्वेज फैमिली को हम कंसिडर करते हुए आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर पूरी तरीके से आप देख लीजिए कि अब इन लैंग्वेजेस फैमिलीज़ को किस तरीके से देखेंगे। The languages of the South India अगर की बात करेंगे तो वो ड्रेविडियन बोलते हैं। ड्रेविडियन मतलब ग्रुप में ये जो ग्रुप ऑफ लैंग्वेजेस होता है ना, जो ड्रेविडियन फैमिली है साउथ इंडिया में ड्रेविडियन फैमिली होती है। ये मान लो अपना इंडिया, यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, ये मान लो आप अपना इंडिया, ठीक है, ठहरो, ये आप अपना इंडिया कंसिडर कर लो, ठीक, मान लो ये अपना इंडिया है, ठीक है। तो अब ये अगर अपना इंडिया है तो यहाँ पर किस तरीके से ये ये हो गया अपना नॉर्थ इंडिया, ये हो गया अपना साउथ इंडिया, ये वाला ड्रेविडियन पार्ट, तो ये हो गया ईस्टर्न ईस्टर्न इंडिया और ये हो गया वेस्टर्न इंडिया। मैंने आपको बताया था नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट, ये मैंने आपको पढ़ाया है। अब ये अगर बात करेंगे जो साउथ इंडिया में ये जो Dravidian language group of languages है, जो द्रविडियन फैमिली है, वो साउथ इंडिया में हमें देखने को मिलती है। अब अगर आसामीज़ की बात करेंगे और parts of the eastern India की बात करेंगे तो वहाँ पर मॉन कैमर ग्रुप ऑफ लैंग्वेजेस बोली जाती है। जो ईस्टर्न पार्ट मैंने यहाँ पर बताया था, मान लो ये इंडिया है, ये वाला इंडिया है, जो इसका ये वाला पोर्शन है, यहाँ पर कौन सी लैंग्वेजेस बोली जाती है, यहाँ पर Mon Khmer group of languages बोली जाती है। ठीक है, दो बातें आपको क्लियर हो गई। अब थर्ड थिंग की अगर बात करेंगे तो नॉर्दर्न हिमालयाज़ की बात अगर करेंगे, नॉर्दर्न इंडिया की अगर बात करेंगे तो बर्मीज़ बॉर्डर के पास में जो बर्मा बर्मा आपने देखा होगा, बर्मीज़ बॉर्डर के के पास में जो रहने वाले हैं वो सीनो तिब्बतियन लैंग्वेजेस बोलते हैं। ये नॉर्थ इंडिया की बात है। अब इसी तरीके से मैंने आपको तीनों लैंग्वेजेस के बारे में बता दिया। अब यहाँ पर अगर देखेंगे तो यहाँ पर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में 22 लैंग्वेजों को दफ्तरी ज़बानों का मतलब ऑफिशियल लैंग्वेजेस का टाइटल मिल चुका है। 22 लैंग्वेजेस का को ऑफिशियल लैंग्वेजेस का टाइटल मिल चुका है। ये मैं यहाँ पर आपको नहीं पढ़ाऊँगा, ये आप PDF से देख सकते हो, अच्छे तरीके से याद कर सकते हो। देखो रीजन में कौन कौन सी, कश्मीर में कश्मीरी बोली जाती है, पंजाब में पंजाबी बोली जाती है, हिंदी कहाँ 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 पर यूपी, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, उत्तराखंड, और ये उत्तरांचल, ये अगर दिल्ली की बात करेंगे, बिहार की बात करेंगे और राजस्थान में बोली जाती है। बंगाल कहाँ पर, वेस्ट बंगाल और त्रिपुरा के पार्ट्स में बोली जाती है। आसाम की बात करेंगे, आसाम के पार्ट्स में और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में बोली जाती है। और ओरिया की बात करेंगे तो उड़ीसा में बोली जाती है। अब इसी तरीके से गुजरात की बात करेंगे तो गुजराती की बात करेंगे, गुजराती गुजरात में मराठी, महाराष्ट्र और गोवा में, कन्नडा जो है, कन्नडा जो लैंग्वेज है वो कर्नाटका में बोली जाती है। इसी तरीके से तेलुगु की बात करेंगे तो आंध्र प्रदेश, तमिल की बात करेंगे तो तमिलनाडु और पुडुचेरी में बोली जाती है। अब अगर यहाँ पर मलयालम की बात करेंगे तो मलयालम कहाँ पर बोली जाती है, और ये लक्ष केरला और लक्षद्वीप में बोली जाती है। ये मैंने कुछ लैंग्वेजेस आपके साथ डिस्कस की, ये आपको पता होनी चाहिए क्योंकि ये इंपॉर्टेंट लैंग्वेजेस है। लेकिन यहाँ पर हमें पढ़ना क्या है बेटा, वो चीज़ से ध्यान दे दो, यहाँ से आपका क्वेश्चन बन सकता है। देखो ये सात मिनट आपको मैंने बेसिक्स बता दिया, अब यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है पूरी तरीके से, क्योंकि हमें जम्मू एंड कश्मीर से ही क्वेश्चन आ जाएगा। अब languages of Jammu and Kashmir हम डिस्कस करने जा रहे हैं पूरी तरीके से। यहाँ से मेरे साथ एक साथ बोलिए, हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, languages of Jammu and Kashmir पढ़ने जा रहे हैं। तो सबसे पहले अगर बात करेंगे तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो लैंग्वेज बोली जाती है वो कश्मीरी, लगभग नाइन मिलियन लोग, यानी कि नब्बे लाख लोग जो बोलते हैं, नाइन मिलियन लोग जो यहाँ पर है वो क्या बोलते हैं, वो कश्मीरी लैंग्वेज बोलते हैं। अब कश्मीरी लैंग्वेज के बारे में जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। कश्मीरी जो लैंग्वेज है ये, और अलॉन्ग विद शीना और कोरवार। ये जो तीन लैंग्वेजेस मैंने बताई, कश्मीरी, शीना और कोरवार, खोर खोवर, खोवर आप इस तरीके से याद रख सकते हो, कश्मीरी, शीना और खोवर, ये तीन लैंग्वेज, कश्मीरी, शीना और खोवर, ये मैं आपको बाद में भी बता दूंगा, पूछूंगा। ये कश्मीरी, शीना और खोवर, ये जो लैंग्वेजेस है ये जम्मू एंड कश्मीर रीजन में बोली जाती है, ठीक है। आपको पता आ गई, आपको किसके साथ गरज है, कश्मीरी के साथ, लेकिन कश्मीरी के साथ शीना और खोवर भी यहाँ पर बोली जाती है, तो ये भी आपको याद होना चाहिए। अब यहाँ पर ये जो मतलब कश्मीरी लैंग्वेज है ये दा, दार्दिक ग्रुप से, दार्दिक ग्रुप ऑफ लैंग्वेजेस है। अब दार्दिक ग्रुप कहाँ से है, ये Indo Aryan, Indo Aryan language जो है वहाँ से निकला है। अब इंडो आर्यन कहाँ से निकला है, ये निकला है इंडो यूरोपियन लैंग्वेजेस। देखो इंडो यूरोपियन लैंग्वेजेस से क्या निकला है, इंडो आर्यन। इंडो आर्यन से क्या निकला है, दार्दिक ग्रुप। दार्दिक ग्रुप से ही कश्मीरी लैंग्वेज है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि कश्मीरी लैंग्वेज जो है वो दार्दिक ग्रुप से बिलोंग करती है। दार्दिक ग्रुप इंडो आर्यन से बिलोंग करता है और इंडो आर्यन किस फैमिली से बिलोंग करता है, इंडो यूरोपियन से। फिर से रिपीट, कश्मीरी जो लैंग्वेज है वो दार्दिक ग्रुप से बिलोंग करती है। दार्दिक ग्रुप असल में इंडो आर्यन से बिलोंग करता है। इंडो आर्यन असल में किससे बिलोंग करता है, आ, मतलब इंडो यूरोपियन लैंग्वेजेस की जो चार फैमिलीज मैंने आपको बता दी। पहले दो पॉइंट्स हमें क्लियर हो गए। Now moving to the third point, जो कश्मीरी है ये कहाँ पर बोली जाती है, कश्मीर में। तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, इस पर क्वेश्चन jkssb ने दो तीन बार पूछा है। तो कश्मीरी कहाँ पर पूछी बोली जाती है, कश्मीर में, और इसके अलावा चिनाब वैली में और नीलम वैली में कश्मीरी बोली जाती है। और चिनाब वैली में कौन सी लैंग्वेज सबसे ज़्यादा बोली जाती है बेटा, कश्मीरी बोली जाती है। याद रखना, याद रखना, फिर से रिपीट कर रहा हूँ क्योंकि ये एसएसबी ने दो तीन बार पूछा है। Kashmiri language spoken in Kashmir, Chenab valley, Kashmir valley, Chenab valley और नीलम वैली। अब ये तीन चीज़ें आपको याद रह गई। हाँ, अब अगर जो मैंने ऊपर लिया था ना नाम शीना का, शीना जो लैंग्वेज है ये कहाँ पर बोली जाती है, ये is spoken in Gilgit. Gilgit तो, तो आपको पता है ना, कोहिस्तान भी आपको पता होना चाहिए। गिलगित बल्तिस्तान जो मैंने आपको पढ़ाया था ना, गिलगित रीजन में शीना बोली जाती है, कोहिस्तान में भी शीना बोली जाती है, और अपना जो गुरेज है और द्रास रीजन है वहाँ पर भी शीना लैंग्वेज ही बोली जाती है। I hope कि ये चार पॉइंट्स आपने नोट कर दिए होंगे और आपको याद रहा होगा। अब अगर इसी तरीके से चित्रा चित्राली, अब अगर इसी तरीके से चित्राली जिसका नाम मैंने ऊपर भी बोला था खोवर, खोवर के नाम से जाना जाता है, उसका दूसरा नाम है चित्राली, वो कहाँ पर बोली जाती है, चित्रल और गिलगित बल्तिस्तान रीजन ऑफ पाकिस्तान। अब ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, चित्राली कौन कहाँ पर बोली जाती है, गिलगित बल्तिस्तान रीजन ऑफ पाकिस्तान या चित्रल, वो आपको ऑप्शन ही नहीं दे देंगे क्योंकि ये तो फिर सीधे पता चल जाएगा कि कहाँ पर पढ़ बोली जाती है। तो थोड़ा सा टिपिकल बनाने के लिए क्वेश्चन में जी ये गिलगित बल्तिस्तान रीजन ऑफ पाकिस्तान पूछा जाएगा। ये याद रखना, कश्मीरी इज़, यहाँ पर नोट मैंने दिया है, नोट याद रखना पूरी तरीके से इंपॉर्टेंट चीज़ है। Kashmiri is the only Dardic language, जो मैंने आपको दादरिक ग्रुप ऑफ लैंग्वेजेस बताया था ना, वो कहाँ से निकला है, इंडो आर्यन से। इंडो आर्यन कहाँ से निकला है, इंडो यूरोपियन से।
इंडो यूरोपियन एक फैमिली है, उससे निकला है Indo Aryan family. Indo Aryan family से कौन सा है? दार्दिक ग्रुप। दार्दिक ग्रुप में कौन सी लैंग्वेज है? कश्मीरी लैंग्वेज। और ये महज एक ओनली लैंग्वेज है दार्दिक लैंग्वेजेस में से जिसको ऑफिशियल लैंग्वेज का खिताब मिल चुका है और जो बाईस कॉन्स्टिट्यूशनल जो कॉन्स्टिट्यूशनल लैंग्वेजेस में से रखी गई है। ये कश्मीरी ओनली लैंग्वेज है जो दार्दिक ग्रुप से पूछ दी गई है। अब आपको क्वेश्चन किस तरीके से पूछा जा सकता है, I will repeat here कि आपको क्वेश्चन इस तरीके से पूछा पूछ सकते हैं jkssb वाले, which one of the following language is the only Dardic language which is also the part of our constitutional languages, 22 constitutional languages. तो आपको कौन सी लैंग्वेज पे वहाँ पर टिक करना है बेटा? कश्मीरी पे। तो यहाँ पर आपको समझ में आ गया। यहाँ पर मैंने जो ऊपर बताया था कि किस रीजन में यहाँ पर कश्मीरी और सिंधी बोला जाता है, यहाँ पर इस वाले में, इस वाले रीजन में बहुत सारी लैंग्वेजेस बोली जाती है, तो ये हम डिस्कस कर रहे हैं। लेकिन ये वाला रीजन जो है ये हिंदी वाला रीजन है, ये पंजाबी वाला रीजन है। इसी तरीके से आप आगे आगे चलते जाओगे तो आपको हर कोई रीजन मिलेगा लैंग्वेजेस के हिसाब से। अब अगर यहाँ पर दूसरी बात, दूसरी लैंग्वेज की बात करेंगे, जिस तरीके से हमने कश्मीरी को समझा, अब उसी तरीके से दूसरी लैंग्वेज को समझने की कोशिश करते हैं। बुरकशाही, बुरकशाही एक दूसरी लैंग्वेज है, तो इसको समझने की कोशिश करते हैं। ये लैंग्वेज कौन सी लैंग्वेज है? ये बोली जाती है हुंजा और नागर एरिया ऑफ गिलगित बल्तिस्तान। बुरकशाही जो लैंग्वेज है ये हुंजा और नागर एरिया ऑफ गिलगित बल्तिस्तान में बोली जाती है। अब अगर यहाँ पर बात करेंगे, यहाँ पर मैंने ये लैंग्वेज क्यों की, क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान तो पाकिस्तान के कंट्रोल में है, तो इसमें पूछा क्या जा सकता है, वो पार्ट ये है बोरताज महल मोहल्ला। बोरताज मोहल्ला हमारे हारी पर्वत रीजन में पड़ता है। बोरताज मोहल्ला एक मतलब मोहल्ला है हारी पर्वत के रीजन में, श्रीनगर में लोकेटेड। जो हारी पर्वत आपने फोर्ट पढ़ा होगा, तो वहाँ पर बोरताज मोहल्ला एक ऐसा मोहल्ला है जो बुरकशाही लैंग्वेज को अभी भी बोलते हैं। तो वो कश्मीरी बोलते हैं, लेकिन देयर ऑफ जो उनकी अपनी नेटिव लैंग्वेज है वो कौन सी है? बुरकशाही है। बोरताज मोहल्ला याद रखना, बोरताज मोहल्ला यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। अब अगर यहाँ पर बात करेंगे पहाड़ी लैंग्वेजेस की, जो जम्मू एंड कश्मीर में पहाड़ी लैंग्वेजेस होते हैं ना, उनकी बात करेंगे तो पहाड़ी लैंग्वेजेस कौन कौन सी है? देखो यहाँ पर भद्रवाही है, पहाड़ी है, तो पुंछी है, मीरपुरी है, परमी है, पहाड़ी है और इसका नाम है करना। ठीक है, पहाड़ी को करना भी कहा जाता है। तो ये मैंने आपको पहाड़ी लैंग्वेज, आपको which one of the following is not है पहाड़ी लैंग्वेज, तो आपको ये पता होना चाहिए भद्रवाही है, पहाड़ी है, पुंछी है, मीरपुरी है, परमी है और पहाड़ी और कन्नर करना है। तो ये पहाड़ी लैंग्वेजेस है। अब अगर अब अब अगर यहाँ पर आपको ये चीज़ समझ में आ गया तो नाउ हम डिस्कस करने जा रहे हैं नंबर फोर्थ लैंग्वेज जो कि जम्मू एंड कश्मीर स्टेट्स में बोली जाती है। अब यहाँ पर आती है Tibetic languages of Jammu and Kashmir, जिनका रीजन इंडो सीनो तिब्बतियन मैंने बोला था ना, सीनो तिब्बतियन फैमिली ऊपर जो मैंने आपको यहाँ पर पढ़ाया था, सीनो तिब्बतियन चार फैमिलीज जब मैं पढ़ा रहा था तो वहाँ पर मैंने आपको बताया था चार फैमिलीज होती है। इंडो यूरोपियन में से क्या निकला है? इंडो आर्यन। इंडो आर्यन से कौन सा निकला है? दार्दिक ग्रुप।
दार्दी ग्रुप में से कौन सी लैंग्वेज है? कश्मीरी लैंग्वेज। इसी तरीके से यहाँ पर सीनो तिब्बतियन जो है, सीनो तिब्बतियन को ही हम डिस्कस करने जा रहे हैं। यहाँ पर जो हम इंडो ये पढ़ रहे हैं पहाड़ी लैंग्वेज के बाद Tibetic languages of Jammu and Kashmir. तो यहाँ पर तिब्बतिक लैंग्वेजेस कहाँ, सीनो तिब्बतियन फैमिली से ये बिलोंग करते हैं, ठीक है। आपको ये इस बात समझ में आ गई। अब अगर यहाँ पर बात करेंगे कि ये कहाँ कहाँ पर बोली जाती है, अब इसमें कौन कौन सी मतलब भाषा आती है तिब्बतियन लैंग्वेज फैमिली में से, सीनो तिब्बतियन। असल में तिब्बतिक लैंग्वेज फैमिली असल में है सीनो तिब्बतियन फैमिली से। सीनो तिब्बतियन फैमिली में से कौन कौन सी है? लद्दाखी, बोती, बोधी ओ is spoken in Leh district. तो ये मतलब लेह डिस्ट्रिक्ट में बोली जाती है और इनका स्क्रिप्ट जो लिखा जाता है वो तिब्बतियन स्क्रिप्ट होता है। लद्दाखी हो, बोती हो, बोधी हो, ये तीनों लैंग्वेजेस मतलब सीनो तिब्बतियन फैमिली से बिलोंग करती है और इनका स्क्रिप्ट जो लिखा जाता है वो तिब्बतियन स्क्रिप्ट होता है। अब अगर यहाँ पर बल्ती की बात करेंगे तो बल्ती कहाँ पर, बल्तिस्तान एरिया ऑफ गिलगित बल्तिस्तान में बोली जाती है, ये भी तिब्बतियन ऑरिजिन से बिलोंग करती है। यहाँ पर पूर्गी एक और लैंग्वेज है, Purgi language is spoken in majority of Kargil district. तो ये आपको पता होना चाहिए कि अब इंडो तिब्बतियन में से ये जो मतलब ये तिब्बतिक, ये जो तिब्बतिक लैंग्वेजेस है, तिब्बतिक लैंग्वेजेस में से कौन कौन सी लैंग्वेज मैंने ये नाम लिया, लद्दाखी, बोती, बोडी, और ये लेह डिस्ट्रिक्ट में बोली जाती है। इनका जो स्क्रिप्ट होता है वो किस में लिखा जाता है, तिब्बतियन में। दूसरा मैंने बोला बल्ती, बल्ती भी तिब्बती ऑरिजिन से है, वो बल्तिस्तान रीजन ऑफ गिलगित बल्तिस्तान में बोली जाती है। अब अगर यहाँ पर पुर्गी की बात करेंगे तो Purgi language majority of Kargil district में बोली जाती है। I hope कि ये तीनों पॉइंट्स आपको क्लियर हो गए होंगे। Now moving to the fourth point, जो जनस्कारी है, जनस्कारी भी तिब्बतियन ऑरिजिन से है, तो ये कहाँ पर बोली जाती है, Zanskar area of Kargil district in Ladakh. तो देखो अब करगिल में दो मतलब आपको आ गए, एक पुर्गी लैंग्वेज और एक जनस्कारी लैंग्वेज, लेकिन मेजॉरिटी कौन सी है, पुर्गी लैंग्वेज, और जनस्कार उसके बाद आती है। तो ये भी आपको यहाँ पर याद होना चाहिए। Now moving to the another very important language that is Dogri language. यहाँ पर आपको क्वेश्चन है कि डोगरी लैंग्वेज का कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली का मतलब उनमें लिया जाता है, कंसिडर किया जाता है बाईस लैंग्वेजेस में से या नहीं, और अगर नहीं तो इसके लिए क्या क्या स्टेप्स उठाए जाते हैं। तो ये आप मतलब इंपॉर्टेंटली नीचे कमेंट सेक्शन में भर सकते हो। तो यहाँ पर अगर डोगरी लैंग्वेज की बात करेंगे तो it is Indo Aryan language. सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए इंडो आर्यन लैंग्वेज कौन सी है, इंडो यूरोपियन फैमिली से निकली है। तो Dogri language Indo European family से अगेन निकली है। तो ये स्पोकन कहाँ पर की जाती है, कहाँ पर बोली जाती है, जम्मू प्लेन्स में बोली जाती है। और डोगरी जो है ये किस कैटेगरी में लाई करती है, वेस्टर्न पहाड़ी लैंग्वेज। यहाँ पर पूछा जाएगा, क्वेश्चन पूछने के चांसेस है, इंपॉर्टेंट मैं यहाँ पर नोट कर रहा हूँ। तो बेटा याद रखना कि डोगरी लैंग्वेज जो है वेस्टर्न पहाड़ी लैंग्वेजेस में कंसिडर की जाती है और ये इंडो आर्यन लैंग्वेजेस फैमिली से बिलोंग करती है। और अब इसका स्क्रिप्ट जो लिखा जाता है वो देवनागरी स्क्रिप्ट होता है। जो डोगरी लैंग्वेज का स्क्रिप्ट होता है वो देवनागरी का स्क्रिप्ट होता है। और डोगरी बोलने वाले लोग कितने हैं जम्मू एंड कश्मीर में, थ्री मिलियन लोग, यानी कि तीस लाख के करीब लोग जम्मू में ये डोगरी बोलते हैं। अब अगर इसी तरीके से बात करेंगे ईरानियन लैंग्वेजेस की, जैसे तिब्बतियन हमने डिस्कस की तो ईरानियन हम डिस्कस करने जा रहे हैं। इसमें पश्तो और वाखी दो लैंग्वेजेस ऐसी है जो गिलगित बल्तिस्तान रीजन में बोली जाती है। तो ये मतलब ईरानी लैंग्वेजेस कंसिडर की जाती है किसकी, जम्मू एंड कश्मीर की। एक पश्तो ये जम्मू कश्मीर में भी आपको बहुत जगह पर मिल मिलेंगे। ये स्केटर्ड ग्रुप जो होते हैं ना, मतलब जिनका कुछ ना कुछ ऑरिजिन आप मतलब बहुत सारे ऐसे पश्तो लोग देखो देखोगे तो वो इस बोली को बोलते हैं, अभी भी पश्तो है। तो पश्तो लैंग्वेज असल में उसका ऑरिजिन क्या है, वो है ईरानियन लैंग्वेज। तो ईरानियन लैंग्वेज, ईरानी जो सेक्ट, जो ईरानियन थ्योरी आई है यहाँ पर, जो बसने के लिए ईरानी लोग आए हैं, तो उसकी इन्फ्लुएंस से यहाँ पर पश्तो और वाखी लैंग्वेज डेवलप हो गए हैं। और ये कहाँ पर ज़्यादा बोली जाती है, गिलगित बल्तिस्तान में। अगर आप सभी लोगों को याद होगा कि कुछ लोग जो जब 1947 में पाकिस्तान बाइफर्केट हो गया था इंडिया से दो डोमिनियन में, तो कुछ लोग मतलब पाकिस्तान से यहाँ बसने के लिए आए हैं थे। अभी भी आपके आसपास में अगर आप कश्मीर से बिलोंग करते हो तो आपके आसपास में कुछ लोग ऐसे होंगे जो पश्तो अभी भी बोलते हैं और उनका ओरिजिन क्या है, ईरानियन लैंग्वेजेस का। तो वो पाकिस्तान से आते हैं, इसलिए मतलब इसका जो मेजॉरिटी वाला एरिया बोला जाता है वो गिलगित बल्तिस्तान है। अब अगर यहाँ पर बात करेंगे गोजरी लैंग्वेज की, गोजरी कौन बोलते हैं, गोजरी जो मतलब स्केटर्ड कम्युनिटीज़ होते हैं ना, जो एक जगह से नोमैडिक लाइफ गुजारते हैं, अभी भी मतलब एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। Bakarwals primary spoken by Gujjars and Bakarwals, तो ये गोजरी स्पीकिंग लोग होते हैं। अब इसी तरीके से लास्ट में आती है हमारी उर्दू लैंग्वेज। उर्दू लैंग्वेज की अगर बात करेंगे तो पूरी तरीके से मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि उर्दू लैंग्वेज का क्या क्या इंपॉर्टेंस रहता है यहाँ पर। सबसे पहले उर्दू को अगर देखेंगे तो Urdu is spoken and understood across the whole Kashmir valley. पूरी तरीके से हर किसी को उर्दू लगभग लगभग 90 परसेंट लोगों को आजकल उर्दू समझ में आता है। वो तो पुराना ज़माना था कि जब मतलब हमारे बाप दादाओं को उर्दू में बात करेंगे तो उनको आता ही नहीं था। तो आजकल कश्मीर में मतलब उर्दू लगभग लगभग 90 परसेंट लोग बोल सकते हैं, समझ सकते हैं। तो ये एक मीडियम ऑफ कम्युनिकेशन भी है बिटवीन जम्मू मतलब कश्मीर और लद्दाख। तो इस तरीके से ये मतलब एक ऐसी लैंग्वेज है जो मीडियम ऑफ कम्युनिकेशन बन चुकी है कि आपस में किस तरीके से बात कर रही है। तो यह आपको पता होना चाहिए कि उर्दू जो है वो पूरी तरीके से वैली में बोली जाती है। और इसके अलावा पाकिस्तानी एडमिनिस्ट्रेटेड कश्मीर जो पीओके है वहाँ पर भी ये अच्छी तरीके से बोली जाती है। उर्दू को जो ऑफिशियल लैंग्वेज ऑफ स्टेट का खिताब मिला था वो नाइन एटीन हंड्रेड एटी नाइन में मिला था। वेल बिफोर मतलब अदर लैंग्वेजेस के उर्दू को ही पहले खिताब मिला था ऑफिशियल लैंग्वेजेस का, जो ब्रिटिशर्स के द्वारा यहाँ पर दिया गया था। वो तो सबसे पहले एटीन एटी नाइन में उर्दू को ही ऑफिशियल लैंग्वेजेस का खिताब सबसे पहला मिला था। Even well before that was Hindi से पहले मिला था इसको। अब अगर यहाँ पर बात करेंगे तो बिफोर Urdu. Persian was the official language of Jammu of Kashmir for around three centuries. मतलब आप सभी लोगों को पता होना चाहिए कि उर्दू आज हमारी ऑफिशियल लैंग्वेज है, लेकिन इससे पहले कौन सी लैंग्वेज यहाँ पर थी ऑफिशियल लैंग्वेज, वो थी पर्शियन लैंग्वेज। अब अगर इसी तरीके से बात करेंगे जो कश्मीरी आ, मतलब कश्मीर के ऑफिशियल रिकॉर्ड्स, चाहे वो लैंड के रिलेटेड हो, रेवेन्यू के रिलेटेड हो या कोर्ट्स के रिलेटेड हो, इवन एफ I R S अभी भी प्रेजेंटली उर्दू लैंग्वेज में ही रिकॉर्ड किए जाते हैं कश्मीर में, और जम्मू में हिंदी में रिकॉर्ड किए जाते हैं। ये आप सभी लोगों को पता होना चाहिए। नाउ इंपॉर्टेंट चीज़ और करंट अफेयर्स का पोर्शन है यहाँ पर। तो जम्मू एंड कश्मीर में the Jammu and Kashmir official languages act 2020 pass हो चुका है। तो ये जो कश्मीर, इसमें क्या कहा गया, कश्मीरी, डोगरी, उर्दू, हिंदी और इंग्लिश, ये सारी लैंग्वेजेस ऑफिशियल लैंग्वेजेस कंसिडर की जाएगी in the UT of Jammu and Kashmir. ये कब एक्ट इनएक्ट किया गया था, कब इसका प्रेसिडेंट एसेंट कब मिला था, ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ सितंबर 2020 को ये ऑफिशियल लैंग्वेजेस बिल जो थी अभी तक, तब उससे पहले ये एक एक्ट की सूरत में आ गया। और इसमें किस किस लैंग्वेज की जिक्र की गई, एक दो तीन चार पाँच, पाँच लैंग्वेज, कश्मीरी, डोगरी, उर्दू, हिंदी और इंग्लिश को ऑफिशियल लैंग्वेजेस का दर्जा मिला है जम्मू एंड कश्मीर स्टेट में। आई होप कि ये वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा और आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर दे देगा और दूसरों के साथ वीडियो ज़रूर शेयर करना। चैनल को सपोर्ट की इस वक्त ज़रूरत है क्योंकि हम एक साल से बिल्कुल मतलब ऐसी तरीके से बैठे थे, आज चैनल को उठाना है। अभी आप सभी लोगों का मतलब हेल्प चाहिए, पूरी तरीके से शेयर करिएगा फेसबुक पर, जहाँ पर भी आपको कोई भी चीज़ मिलता है, व्हाट्सएप, फेसबुक पे, डू शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। Thank you, good bye.